नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Radhika Makeovers में। मैं रिचा त्रिपाठी आज आपको बताने जा रही हूँ वैक्स कैसे करना है। तो उसके लिए आपको चाहिए वैक्स हीटर चाहिए, मिल्की वैक्स लिया है यहाँ पे हमने, मानसून सीजन है, स्पैचुला, पाउडर, स्ट्रिप्स। ये सामान आपको पहले ही करके रख लेना है ताकि आपको बार बार नहीं भागना पड़े। फिर आप वैक्स करना शुरू करें और उसके लिए आपको टॉवल डाल देनी है क्लाइंट के ऊपर और वैक्स को। आजकल जो हीटर आ रहे हैं वो नॉर्मल आ रहे हैं, ऑटो कट होते हैं, तो वैक्स जैसे ही गर्म होता है वो कट हो जाते हैं। उसके बाद में आपको पाउडर लगा लेना है बॉडी के जिस भी भाग में करना है। जैसे हम यहाँ पे हाथों में कर रहे हैं तो हमने हाथों में पहले पाउडर लगा लिया, फिर हमने हेयर डायरेक्शन देखा किस साइड है, तो यहाँ पे तिरछा हेयर डायरेक्शन था तो उसी साइड हमने वैक्स लगाया और स्टेप को अपोजिट साइड खींचा। इस तरह से देखिएगा, वैक्स जिस तरह जिस तरफ हमने लगाया था उसके जस्ट अपोजिट साइड हमने वैक्स को पकड़ के बहुत थोड़ा सा प्रेस ताकत लगा के करना होगा आपको, हल्के हाथ से मत करिएगा वरना हेयर जो है वो बीच में ही टूट जाते हैं, जड़ से नहीं आते हैं। तो जब आप झटके से निकालते हैं स्टेप को तो आपके हेयर एकदम जड़ से आ जाते हैं और बहुत अच्छे से वैक्स निकल जाता है, साथ में हेयर भी एकदम से क्लीन हो जाते हैं। इसी तरह से आप हेयर डायरेक्शन को देखते हुए वैक्स को स्पैचुला में लेते हुए काम करते जाइए। देखिए यहाँ पे काम हो रहा है, आप देखिएगा। साथ में मैं कुछ आपको टिप्स बता रही हूँ स्पेशल मानसून सीजन के लिए। इस तरह से आपको लगा के निकालते जाना है। स्वेटिंग जब बहुत ज़्यादा होती है तो वैक्स आपको इस ध्यान रखना है कि एसी आपका ऑन हो और साथ में छोटे-छोटे पार्ट लेके काम कीजिएगा। और हमेशा जब वैक्स करें तो नीचे से देखिए, मेरे ये जो लड़की कर रही है वो देखिए नीचे से ग्रिप लेना बहुत ज़रूरी है। नीचे से स्किन को खींचते हुए फिर ऊपर से करिए, स्टेप को खींचिएगा, इसके ऐस, इसके बिना मत करिएगा। अगर आप डायरेक्ट स्टेप को खींच देंगे और नीचे से अगर आपने ग्रिप नहीं ली है गाइस तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, स्किन में रैशेज वगैरह भी कभी-कभी आ जाते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान में रखते हुए आपको काम करना है। हेयर डायरेक्शन देखना है, बैक्स देखना है, ज़्यादा गर्म नहीं हो। अगर ज़्यादा गर्म है तो अच्छे से आप फूंक के बैक्स को लगाएं वेट करके, और हेयर डायरेक्शन का ध्यान देना है। और आपको बैक्स जो आप निकाल रहे हैं स्टेप वो अपोजिट डायरेक्शन में खींचनी है और साथ में ग्रिप बहुत अच्छे से लेनी है बैक साइड से भी। इस चीज़ का ध्यान में रखते हुए आपको काम करना है तो आपका बैक्स बहुत अच्छा होगा। और जब आप शुरुआत में आपको प्रॉब्लम होगा एक दो बार, अगर आप बिगनर्स हैं एक दो बार में थोड़ा आपको लगेगा अटपटा, पर जैसे आप करने लगेंगे आपकी स्पीड भी फास्ट हो जाएगी। यहाँ पे हमने वीडियो को ही फास्ट नहीं किया, कोई कट नहीं किया, नॉर्मल ही आपको प्रोसेस दिखाया है। इसी तरह से इन्होंने पूरा हाथ मेरा कर दिया था। क्लाइंट थोड़ा सा भीड़ भाड़ ज़्यादा थी तो हम पूरा वीडियो शूट नहीं कर पाए हैं, बट इसी तरह से आपको करना है। सारा प्रिकॉशन हमने आपको बता दिया है। और उसके बाद में जब आपका वैक्स हो जाए तो आप उसको अच्छे से वैक्स को पहले साफ़ कीजिएगा गीले वाइप से, स्पॉन्ज से, तो उसको वैक्स को अच्छे से साफ़ करवा के फिर टॉवल से उसको सुखवाइए, थपथपा के उसको पोंछा जाए, ना कि रगड़ के पोंछा जाए। इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है।
और अगर एक दो हेयर रह जाते हैं, अगर क्लाइंट कोई कह रहा है आपका, तो आप उसको थ्रेड से भी निकलवा सकते हैं। मानसून सीजन में ये प्रॉब्लम कभी-कभी हो जाता है, तो डरिएगा मत। अब ये आफ्टर वैक्स लोशन आता है, इसको अगर हम लगवा देते हैं मानसून सीजन में तो कूलिंग इफेक्ट रहता है और किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है वैक्स को। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि वैक्स को किस तरह से करना है। पहला मेरा वीडियो वैक्स का गया था जिसमें मैंने आपको थ्योरिकल सारा कुछ बताया था, लिंक मैं उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, उसको फिर से समझ लीजिएगा जाके, देन आप प्रैक्टिकल को देखिएगा, तब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। I hope मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।